Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे यहाँ vermicelli. तो ये काफ़ी आसान तरीके में मैं यहाँ पे बता रही हूँ और ये एकदम noodles की तरह बनता है। तो आप noodles खाना भूल जाएंगे, जंक खाना भूल जाएंगे और vermicelli काफ़ी हेल्दी। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो मैंने क्या किया है, कढ़ाई में सरसों का तेल डाला था और उसके बाद मैं मूंगफली डाली हूँ। मूंगफली को फ्राई करेंगे और सारे मूंगफली को मैंने अलग बर्तन में निकाल लिया है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ लहसुन कटा हुआ, हरी मिर्च दो लिया है बारीक कटे हुए, और फिर मैंने इसमें डाला है जीरा और फिर मैं यहाँ डाल रही हूँ करी पत्ता। करी पत्ता काफ़ी ज़्यादा टेस्ट लाता है। मुझे तो करी पत्ता काफ़ी पसंद है क्योंकि ये जो पोहा टाइप के ब्रेकफास्ट है इसमें काफ़ी ज़्यादा स्वाद ऐड करता है। तो नेक्स्ट मैंने इसमें डाला है प्याज कटे हुए। मैंने एक बड़ा प्याज लिया है और इसको काट के मैं थोड़ा हल्का सा पिंक कलर कर दूंगी भुन के। और फिर इसमें मैं डाल रही हूँ गाजर। इन सबको हल्का फ्राई करने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार और फिर मैं यहाँ डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और फिर मैं यहाँ डाल रही हूँ जीरा पाउडर, हल्का सा एक चम्मच लिया है। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर और थोड़ा सा करीबन half tablespoon black pepper powder डाला है और सबको फिर से थोड़ा सा पका लेंगे। ये क्या है ना, फिर मसाले कच्चे रह जाएंगे तो एटलीस्ट इसको आप 10 मिनट लो फ्लेम पे पकाइए। ये मेरा मसाला पक गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ vermicelli और vermicelli को भी हम थोड़ा फ्राई करेंगे यहाँ पे पाँच मिनट तक हल्के फ्लेम पे। और ये पक चुका है हल्का, देखिए बहुत अच्छा पक गया है, थोड़ा सा लाइट पिंक हुआ है। अब यहाँ पे हम इसमें डालेंगे पानी। पानी बहुत कम डालना है, आ, मतलब आपका vermicelli एक ग्लास है तो आपको हाफ से थोड़ा ऊपर डालना है। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ सोया सॉस, विनेगर। मैं यहाँ पे एप्पल साइडर विनेगर डाल रही हूँ, आप नॉर्मल सा भी विनेगर डाल सकते हैं। और फिर मैं यहाँ डाल रही हूँ केचप। केचप इसमें दो स्पून मैंने डाला है और फिर सबको अच्छे से चला लेंगे। चलाने के बाद देखिए पानी इसमें बहुत कम है। अभी मेरा गैस एक्चुअली लो फ्लेम पे है, तो अब हम इसको ढक के पकाएंगे 10 मिनट तक।
दस मिनट हो गए हैं, चलिए देखते हैं। हाँ, बन के रेडी हो गया है। और लो फ्लेम पे क्या है ना, पकाएंगे आप तो वो धीरे धीरे पकता है और ये नीचे चिपकता भी नहीं है। तो अब हम जो फ्राई किए थे ना मूंगफली, तो इसको हम डाल के फिर पूरा vermicelli को मिक्स करेंगे। और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चलिए vermicelli हमारा रेडी है। आपको स्पून में लेके दिखाते हैं कि ये कितना सुंदर और अच्छा बना है। आप इसको एक बार तो ज़रूर ट्राई करके देखिए और बताइए कमेंट करके कैसा लगा।